दोस्तों, महान फिल्म मेकर राज कपूर को उनकी असाधारण फिल्म मेकिंग के लिए इंडस्ट्री ने एक खिताब दिया, वह था शोमैन का खिताब। राज कपूर के बाद सुभाष घई को यह खिताब इंडस्ट्री ने दिया उनकी बेहतरीन फिल्म मेकिंग के लिए। दोस्तों, सुभाष घई के बाद उस पदवी को अगर किसी में लेने का दम या हिम्मत है तो वह है एक्टर, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर राकेश रोशन, क्योंकि राकेश रोशन कितने ही सालों से हिट और Blockbuster फिल्में इंडस्ट्री को दे रहे हैं। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को पहला सुपर हीरो देने का श्रेय भी राकेश रोशन को ही जाता है। दोस्तों, उनकी क्रिश फ्रेंचाइजी की नेक्स्ट फिल्म का सभी दर्शकों को बेसब्री से इंतजार भी है, जिसमें क्रिश अपने पिता से मिलने के लिए टाइम ट्रैवल कर सकते हैं। बहरहाल दोस्तों, राकेश रोशन का इस मुकाम तक पहुंचना कोई आसान काम नहीं था और आज हम बात करने वाले हैं राकेश रोशन की एज ए डायरेक्टर पहली फिल्म के बारे में, जिससे उन्होंने अपने आप को इंडस्ट्री में साबित कर दिया। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywoodunboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywoodunboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राकेश रोशन के बैनर फिल्म क्राफ्ट की पहली सुपरहिट फिल्म खुदगर्ज के बारे में, जो कि साल 1987 के जुलाई महीने की 31 तारीख के दिन रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म खुदगर्ज की कहानी लिखी थी खुद फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर राकेश रोशन ने और स्क्रीन प्ले लिखा था मोहन कौल और रवि कपूर ने। दोस्तों, राकेश रोशन ने फिल्म खुदगर्ज से के अक्षर पर जो फिल्म बनाने का सिलसिला चालू किया वह आज भी जारी है। आज के इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर उन्होंने अपनी फिल्म के टाइटल के लिए के अक्षर ही क्यों चुना। दरअसल दोस्तों, राकेश रोशन के एक्टिंग करियर की तरफ ध्यान दें तो जिन फिल्मों में उन्होंने सपोर्टिंग रोल प्ले किए उनमें से अधिकतर के अक्षर वाली फिल्मों को दर्शकों का प्यार बहुत ज़्यादा मिला। जैसे साल 1975 वाली खेल खेल में, साल 1979 वाली फिल्म खानदान, साल 1980 वाली फिल्म खूबसूरत, साल 1981 वाली फिल्म खट्टा मीठा और साल 1982 वाली फिल्म कामचोर। इसीलिए उन्होंने अपनी पहले ही डायरेक्टेड फिल्म का टाइटल के पर रखा। दोस्तों, फिल्म के टाइटल वाले मामले में राकेश रोशन ने अपने ससुर जे ओम प्रकाश को फॉलो किया। जे ओम प्रकाश भी अपनी सारी फिल्मों का टाइटल ए अक्षर से रखा करते थे। उनके द्वारा बनाई गई फिल्मों में से 23 फिल्मों का नाम ए अक्षर से स्टार्ट होता है। फिल्म भगवान दादा एकमात्र ऐसी उनकी फिल्म है जिसका टाइटल बी से स्टार्ट किया था। हालांकि उन्होंने फिल्म भगवान दादा का नाम भगवान दादा न रखकर अशोक दादा रखा था, लेकिन राकेश रोशन के कहने पर उन्होंने टाइटल को चेंज किया और अशोक दादा की जगह उन्होंने भगवान दादा रखा। दोस्तों, राकेश रोशन फिल्म कामचोर और भगवान दादा के तो प्रोड्यूसर भी रहे थे। दोस्तों, इस बात से वे शुरू से वाकिफ़ थे कि बतौर एक्टर वे अपने आप को बड़ा नहीं बना पाएंगे, क्योंकि उनको अक्सर मल्टी स्टार फिल्मों में सपोर्टिंग रोल ऑफर हुआ करते थे। वे रोल भी वे इसलिए किया करते थे ताकि उनकी आजीविका चलती रहे। जब राकेश रोशन को लग गया कि अब एक्टिंग में वे ज़्यादा दिन नहीं चल पाएंगे तो उन्होंने फिल्में प्रोड्यूस की। उनके द्वारा प्रोड्यूस की गई पहली फिल्म आपके दीवाने तो ठीक ठाक चली। उनकी अगली प्रोड्यूस की गई फिल्म कामचोर को दर्शकों का प्यार तो मिला, पर क्रेडिट फिल्म के म्यूजिक और जयाप्रदा को ही गया। उनकी अगली प्रोड्यूस की हुई फिल्म थी जाग उठा इंसान। क्रिटिक्स ने फिल्म की काफ़ी तारीफ़ें की, लेकिन कमर्शियली फिल्म हिट नहीं हो पाई।
चौथी फिल्म उन्होंने प्रोड्यूस की Rajnikant और श्रीदेवी को लेकर भगवान दादा, जिसमें ऋतिक रोशन की छोटी सी भूमिका रखी गई थी। दोस्तों, उनके ससुर और फेमस डायरेक्टर जे ओम प्रकाश के डायरेक्शन के बाद भी फिल्म भगवान दादा फ्लॉप हो गई। फिल्म भगवान दादा के फ्लॉप हो जाने के बाद राकेश रोशन ने खुद को अपनी बनाई फिल्मों में कास्ट करना बंद कर दिया और डायरेक्शन में अपना हाथ आजमाया। और उनकी एज ए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर पहली फिल्म बनी दोस्ती और दुश्मनी को निभाने वाली ड्रामा फिल्म खुदगर्ज। दोस्तों, जितना मुश्किल इस फिल्म को बनाना राकेश रोशन के लिए था, उतनी ही मुश्किलों में रही इस फिल्म की कास्टिंग। इस फिल्म के बारे में मज़ेदार बातें जानने से पहले आइए जानते हैं कि इस फिल्म के मुख्य और सहायक कलाकार कौन कौन थे। इस फिल्म में अभिनय कर रहे थे जितेन्द्र, शत्रुघ्न सिन्हा, भानुप्रिया, अमृता सिंह, गोविंदा, नीलम, कादर खान, किरण कुमार, सईद जाफरी, सुधीर दलवी, विकास आनंद, अभि भट्टाचार्य, सत्यन कपूर, मैकमोहन, घनश्याम रोहरा, सुषमा सेठ, प्रवीण कुमार, दिनेश हिंगू, जावेद रिजवी और गेस्ट अपीयरेंस में गाना गाते हुए ऋषि कपूर। दोस्तों, इस फिल्म खुदगर्ज की कहानी में दो हीरो थे। फिल्म में दोनों की दोस्ती और दुश्मनी को बताया गया था। एक होता है मुंबई का अमीर आदमी और बड़ी होटल का मालिक और दूसरा होता है गांव से आया हुआ गरीब आदमी। दोस्तों, जितेन्द्र को अमीर आदमी की भूमिका में राकेश रोशन पहले ही साइन कर चुके थे क्योंकि दोनों खास दोस्त थे। सबसे ज़्यादा मुश्किल काम रहा गांव वाले कैरेक्टर में किसी एक्टर को साइन करना। दोस्तों, इस फिल्म खुदगर्ज में शत्रुघ्न सिन्हा ने बिहारी भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा की भूमिका निभाई थी। यह कैरेक्टर पहले साउथ इंडियन रखा गया था। इस रोल के लिए सबसे पहले भगवान दादा में राकेश रोशन के साथ काम कर चुके Rajnikant से संपर्क किया गया था, लेकिन दोस्तों Rajnikant ने यह ऑफर ठुकरा दिया। Rajnikant के बाद यह रोल Kamal Hasan को ऑफर किया गया, लेकिन उन्होंने भी यह रोल अस्वीकार कर दिया। कई हीरो से उस रोल के लिए बात की गई, लेकिन कोई बात नहीं बन पाई। राकेश रोशन ने साल 1974 में आई धर्मेंद्र और शत्रुघ्न सिन्हा की फिल्म दोस्त देखी थी, जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा का कैरेक्टर बिहारी था और वे पूरी फिल्म में धर्मेंद्र के लॉयल दोस्त दिखाई दिए थे। राकेश रोशन ने गरीब गांव वाले साउथ इंडियन दोस्त की भूमिका को साइड में रखकर उस कैरेक्टर को बिहारी कैरेक्टर बनाने का फैसला कर लिया, लेकिन अभी शत्रुघ्न सिन्हा से स्वीकृति लेनी बाकी थी। शत्रुघ्न सिन्हा को राकेश रोशन ने 2 घंटे तक फिल्म का कंसेप्ट समझाया। कई बार सोचने के बाद आखिरकार शत्रुघ्न सिन्हा ने फिल्म के लिए अपनी रजामंदी दे दी। दोस्तों, अभिनेता जितेन्द्र का करियर हालांकि शत्रुघ्न सिन्हा से कई साल पहले स्टार्ट हो गया था और दोनों की यह साथ में की हुई 10वीं फिल्म थी। इससे पहले ये दोनों फिल्म गोल्ड मेडल, खिलौना, एक नारी एक ब्रह्मचारी, बनफूल, शादी के बाद, भाई हो तो ऐसा, जानी दुश्मन, मकसद और कैदी में एक साथ दिखाई दे चुके थे। दोस्तों, राकेश रोशन चाहते थे कि इस फिल्म खुदगर्ज में जितेन्द्र के सामने वे श्रीदेवी को कास्ट करें, लेकिन श्रीदेवी को लग रहा था कि भूमिका फिल्म में इम्पोर्टेंट नहीं है, तो उन्होंने इस फिल्म को अस्वीकार कर दिया। तब उस समय चल रही श्रीदेवी की सब्स्टिट्यूट भानुप्रिया को फिल्म में उस रोल के लिए कास्ट किया गया। दोस्तों, भानुप्रिया उन दिनों जितेन्द्र के साथ 2-3 फिल्में और भी कर रही थी, तो जितेन्द्र के कहने पर भानुप्रिया ने यह फिल्म साइन कर ली।
दोस्तों, दिलचस्प बात तो यहाँ यह है कि मूल रूप से तेलुगु भाषी भानुप्रिया की डबिंग इस फिल्म खुदगर्ज में डबिंग आर्टिस्ट नाज ने की थी। नाज अक्सर श्रीदेवी की आवाज़ को हिंदी में डब किया करती थी। जब राकेश रोशन ने भानुप्रिया को इस फिल्म के लिए साइन किया था तो यह बात पूरे हिंदी सिनेमा में फैल गई थी। सभी उस समय यह मानने लगे थे कि भानुप्रिया को साइन करने से पहले राकेश रोशन से बात करनी पड़ेगी। जब राकेश रोशन को यह बात पता चली तो उन्होंने इस बात पर काफ़ी नाराज़गी भी जताई। उन्होंने कहा कि जिस भी प्रोड्यूसर को भानुप्रिया को फिल्म में साइन करना है वह डायरेक्ट जाकर उनसे मिल सकता है। दोस्तों, फिल्म खुदगर्ज की सेकेंड हीरोइन थी अमृता सिंह। राकेश रोशन को लगा था कि फिल्म में जितेन्द्र के सामने श्रीदेवी है तो फिल्म चल जाएगी, लेकिन जब राकेश रोशन को श्रीदेवी की जगह भानुप्रिया को साइन करना पड़ा तो उन्हें लग रहा था कि फिल्म में एक बची हुई हीरोइन का किरदार कोई फेमस हीरोइन निभाए, क्योंकि भानुप्रिया साउथ की एक्ट्रेस थी और अब तक उन्हें बॉलीवुड में कोई जानता नहीं था। राकेश रोशन ने उस रोल के लिए फिर अमृता सिंह से रिक्वेस्ट की। दोस्तों, अमृता सिंह फिल्म बेताब और मर्द के बाद काफ़ी फेमस बॉलीवुड एक्ट्रेस बन गई थी। अमृता सिंह को कई बार मनाने पर वह इस फिल्म में अपनी मार्केट प्राइस से भी कम पर काम करने के लिए राजी हो गई। अमृता सिंह को लग रहा था कि फिल्म हिट तो ज़रूर होगी। उन्होंने अपनी भूमिका छोटी होते हुए भी इस पक्ष में फिल्म कर ली कि शायद राकेश रोशन उन्हें अपनी अगली फिल्म में कास्ट कर ले, लेकिन ये हो नहीं पाया। दोस्तों, अमृता सिंह ने अभी कुछ ही साल पहले इंडस्ट्री में कदम रखा था, फिर भी उन्होंने इस फिल्म में अभिनेत्री नीलम की मां का रोल प्ले किया था। दोस्तों, इस फिल्म खुदगर्ज में राकेश रोशन चाहते थे कि टाइटल सॉन्ग राज कपूर के ऊपर फिल्माया जाए, लेकिन राज कपूर की तबीयत उन दिनों खराब चल रही थी तो वह गाना फिल्म में ऋषि कपूर के ऊपर फिल्माया गया। इस फेमस गीत के बोल थे, कुछ भी नहीं रहता दुनिया में लोगों, रह जाती है दोस्ती। दोस्तों, इस फिल्म खुदगर्ज से अगर किसी को सबसे ज़्यादा फायदा हुआ तो वह हुआ अभिनेता किरण कुमार को। यह फिल्म किरण कुमार की एक तरह से देखा जाए तो हिंदी सिनेमा में कमबैक फिल्म रही थी। हिंदी और गुजराती फिल्मों में हीरो के रूप में अपना करियर शुरू करने वाले किरण कुमार की शुरुआती खलनायक की भूमिकाओं में यह पहली फिल्म रही थी। किरण कुमार चाहते थे कि उनके पिता जीवन उनकी यह कमबैक फिल्म रिलीज़ होते हुए देखें, लेकिन फिल्म की रिलीज़ के कुछ ही दिन पहले 10 जून 1987 को जीवन का निधन हो गया। दोस्तों, एज ए विलन अपना फिल्मी सफ़र इस फिल्म से शुरू करने वाले किरण कुमार ने बाद में कई फिल्मों में खलनायक के बेहतरीन किरदार निभाए। इस फिल्म खुदगर्ज में गोविंदा ने जितेन्द्र के बेटे और नीलम ने शत्रुघ्न सिन्हा की बेटी का रोल प्ले किया था। हालांकि गोविंदा और नीलम की इस फिल्म में कोई ज़्यादा बड़ी भूमिकाएं नहीं रखी गई थी, फिर भी दोनों पर फिल्म में एक शानदार गीत फिल्माया गया। इस गीत के बोल थे, मैं से मीना सेना साकी से। बाद में गोविंदा और नीलम ने इस गाने पर कई बार स्टेज पर परफॉर्म भी किया। दरअसल गोविंदा ने यह गाना राकेश रोशन के सम्मान के कारण किया था, क्योंकि गोविंदा उस गाने की शूटिंग करने के काबिल उस समय नहीं थे। हुआ यूँ था कि गोविंदा अपने भतीजे को कंधे पर बिठाकर वैष्णो देवी गए थे और चढ़ाई इतनी थी कि उनके पैर सूज गए थे। अगले ही दिन इस गाने की शूटिंग करनी थी। पैर इतने सूजे हुए थे कि गाना शूट करना उस दिन टाल देना पड़ा। अगले दिन गाना 6 घंटे में शूट किया गया और फिल्म की रिलीज़ के बाद फिल्म का यह गाना काफ़ी हिट हो गया। दोस्तों, चंकी पांडे ने एक बार दावा किया था कि फिल्म खुदगर्ज में उन्हें गोविंदा वाला रोल ऑफर किया गया था, लेकिन व्यस्तता के कारण उन्होंने यह फिल्म नहीं की।
दोस्तों, प्रोड्यूसर पहलाज निहलानी बॉम्बे रीजन के इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर थे। इस फिल्म खुदगर्ज की रिलीज़ के दौरान गोविंदा और पहलाज निहलानी की किसी बात पर अनबन हो गई। इस वजह से पहलाज ने खुदगर्ज के पोस्टर पर गोविंदा की एक भी फोटो नहीं लगवाई। गोविंदा ने इसकी जवाबी कार्रवाई में कहा था कि इससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि फिल्म में वैसे ही उनका रोल काफ़ी छोटा सा था। दोस्तों, राकेश रोशन ने इस फिल्म को अच्छा बनाने के लिए दिन रात एक कर दिए थे। जब वे मेट्रो सिनेमा हॉल में फिल्म के प्रीमियर के लिए अपनी पत्नी पिंकी रोशन के साथ जा रहे थे, तब जिस कार में वे जा रहे थे वह थी राकेश रोशन की खुद की कार मर्सिडीज़। उन्होंने तब अपनी पत्नी से कहा था कि अगर फिल्म सफल नहीं हो पाती है तो इस कार में हमारी यह आखिरी ड्राइव होगी। लेकिन फिल्म सुपरहिट रही और राकेश रोशन ने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। दोस्तों, राकेश रोशन ने भगवान के सामने यह प्रण लिया था कि अगर उनकी यह फिल्म खुदगर्ज हिट हो जाएगी तो वे जीवन भर विग नहीं पहनेंगे, यहाँ तक कि अपना सिर भी मुंडवा लेंगे। जब उनकी यह फिल्म सुपरहिट हुई तो उन्होंने भगवान से किया हुआ अपना वादा पूरा किया। यहाँ तक कि वे अपनी अगली फिल्म खून भरी मांग की मेकिंग स्टार्ट करने से पहले भी तिरुपति जाकर अपना सिर मुंडवा कर आए थे। दोस्तों, इस फिल्म की सफलता के बाद राकेश रोशन ने अपनी हर फिल्म का नाम अक्षर के से रखना शुरू किया और इसमें वे ज़्यादातर सफल रहे और यह सिलसिला आज भी जारी है। फिल्म खुदगर्ज इतनी बड़ी हिट फिल्म रही थी कि इसके कई भाषाओं में रीमेक भी बने। साल 1988 में इसे तेलुगु में बनाया गया प्राणा स्नेहितुलु के नाम से। इस फिल्म में कृष्णन राजू और शरद बाबू लीड रोल में दिखाई दिए थे। दोस्तों, फिल्म खुदगर्ज में Rajnikant शत्रुघ्न सिन्हा वाला रोल तो प्ले नहीं कर सके, लेकिन तमिल में बनी फिल्म खुदगर्ज के रीमेक अन्ना मलाई में उन्होंने वही रोल प्ले किया साल 1992 में और फिल्म में उनके दोस्त बने थे शरद बाबू। इस फिल्म अन्ना मलाई को हिंदी में डब करके मेरा हक के नाम से रिलीज़ भी किया गया था। दोस्तों, साल 1993 में इसे फिर से तेलुगु में रीमेक किया गया कोंडापलाई राजा के नाम से। इस फिल्म में वेंकटेश दिखाई दिए थे। साल 2003 में इसे उड़िया में रीमेक किया गया ए जुगारा कृष्णा सुदामा के नाम से। इस फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती और उत्तम मोहंती दिखाई दिए थे। साल 2003 में इसे रीमेक किया गया कन्नड़ में गोकर्णा के नाम से। इस फिल्म में अभिनेता उपेंद्र दिखाई दिए थे। दोस्तों, फिल्म खुदगर्ज जितनी अच्छी फिल्म साबित हुई उतना ही अच्छा इसका म्यूजिक रहा था। इस फिल्म खुदगर्ज के गीत लिखे थे इंदिवर और फारूक केसर ने और इन गीतों को धुन से संवारा था राकेश रोशन के भाई राजेश रोशन ने। फिल्म के म्यूजिक एल्बम में कुल 6 गीत रखे गए थे, जिन्हें अपनी अपनी आवाज़ें दी थी नितिन मुकेश, मोहम्मद अजीज और साधना सरगम ने। फिल्म के 2 गीत काफ़ी फेमस हुए थे। ये गीत थे कुछ भी नहीं रहता दुनिया में लोगों, रह जाती है दोस्ती और आपके आ जाने से। दोस्तों, साल 1987 की टॉप 10 फिल्मों में फिल्म खुदगर्ज रही थी कमाई के मामले में तीसरे नंबर पर और फिल्म सिल्वर जुबली हिट साबित रही थी। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ साथ हमारे चैनल बॉलीवुड Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।